मैं इसे कहतिहासिक मोड मानता हूँ और मुझे लगता है कि सभी स्टेक होल्डर्स से ब्यापक कंसल्टेशन के बाद ये फिल्म पालसी बनी है और खासतर से इंडस्ट्री से फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए साथियों ने काफी इसमें सहयोग किया है मैं इतना का सकता हूँ कि यहां का पूरा प्रसासन पूरी तरह परतिबद है कि वह पूराने दिनों के वापसी फिर से यहां हो सकी है आमर्साब आपसे जाना चाहेंगे जहां प्रोडूसर्स और डिरेक्टर्स का रोल होता है फिल्म को हिट करने में वहां कितनी इंपॉर्टन्स होती है लोकेशन की और कश्मीर से बेहतर पूर जगे नहीं देखिए कश्मीर से कोई खूबसूरत जगा मैंने तो देखी नहीं है अपनी जिन्दगी में और उसकी एक खास वज़े यह है कि यहां के लोग जो है वो जितनी खूबसूरती है यहां की उतने ही खूबसूरत लोग है यहां के और यह बड़ी खुशी की बात है कि सिना साब ने यह पॉलिसी निकाली है इससे इंडस्ट्री को एक बार फिर मौका मिलेगा यहां आने का यहां की खूबसूरत लोकेशन्स में शूट करने का और मुझे लगता है कि देश भर की बलके दुनिया भर की लोगों को कश्मीर क मजा लेने का एक मौका मिलेगा और यहां के लोगों को जैसे अल जी साब बता रहे थे कि यहां के जो टैलेंट है उसको भी डेवलप करने की कोशिश की जा रही है और यह बहुत ही बड़ी बात है मैं तो एक दिन चाहूंगा देखना के हम कश्मीरी फिल्में देखें जैस आपका क्रूँ यहां जाकर एंबस्डर बने ताकि यह जो रिवायत है वो फिर से दोबारा है यह ज़रूर होगा थैंकी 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 थैंकी